नमस्कार दोस्तों, Harshit Dwivedi Education में आपका स्वागत है। मेरा नाम है विनीत सागर। पिछले कई दिनों से ये खालिस्तान वाला इश्यू काफ़ी बर्निंग है। वारिस पंजाब दे का लीडर अमृतपाल सिंह और उनके एड्स के पीछे पूरे Punjab police and rapid action force लगे हैं। अब तक अमृतपाल सिंह अरेस्ट नहीं हो पाया है। अब जाके Punjab state government National Security Act invoke किया है अमृतपाल सिंह और उनके एड्स के खिलाफ में। आज इस वीडियो में National Security Act क्या है, इसके अंदर कौन-कौन से इंपॉर्टेंट प्रोविजंस है, ये कब इन्वोक किया जाता है, क्या-क्या क्रिटिसिज्म है, क्या-क्या लूपहोल्स है इस एक्ट में, वो सब हम डिटेल में डिस्कस करेंगे। वैसे recently Punjab and Haryana high court में एक हेबियस कॉर्पस पिटीशन फाइल हुआ था by the legal adviser of Waris Punjab De for requesting the court to direct the respondents to produce Amritpal Singh before it. Habeas corpus के बारे में आपने सुना होगा, it is one of the writs which can be issued by Supreme Court और either high court जब आपका फंडामेंटल राइट्स वायलेट होता है। तो हेबियस कॉर्पस में क्या होता है, अगर कोर्ट ये रिट इश्यू करते हैं तो रेस्पोंडेंट्स को एक पर्टिकुलर पर्सन को कोर्ट के सामने प्रेजेंट करना होगा एज सुन एज पॉसिबल। ठीक है, तो इधर वारिस पंजाब दे का जो लीगल एडवाइजर है उन्होंने हेबियस कॉर्पस पिटीशन फाइल किया है और स्टेट गवर्नमेंट को अमृतपाल सिंह को प्रोड्यूस करना होगा कोर्ट के सामने। पर देखिए दोस्तों, आप सबको मालूम है अगर कोर्ट हेबियस कॉर्पस इश्यू करते भी है तभी अमृतपाल सिंह को कोर्ट के सामने प्रोड्यूस नहीं कर पाएगा, क्योंकि पुलिस के हिसाब से अमृतपाल सिंह अभी भी अब्सकॉन्डिंग है। वैसे Amritpal Singh and his aides को अरेस्ट करने की कोशिश चल रहा है पंजाब पुलिस की तरफ से, पैरामिलिट्री फोर्सेस की तरफ से, पर अब तक ये सक्सेसफुल नहीं हो पाया है। ऊपर से अमृतपाल सिंह और उनके एड्स के खिलाफ में section 3 clause 2 of the National Security Act 1980 already invoke किया है as per the orders of district magistrate Amritsar. तो क्या होता है दोस्तों National Security Act of 1980? देखिए ये पार्लियामेंट में पास हुआ था 1980 में और इसके बाद कई बार इस एक्ट के प्रोविजंस को अमेंड किया गया है। वैसे National Security Act empowers the state to detain a person without a formal charge and without trial. तो बेसिकली एनएसए स्टेट को एम्पावर करता है एक पर्टिकुलर पर्सन को डिटेन करने के लिए बिना कुछ फॉर्मल चार्ज का, बिना ट्रायल का। Under the Act, a person is taken into custody to prevent them from acting in any manner prejudicial to security of the state or maintenance of public order. आप समझ गए होंगे दोस्तों, मतलब देखिए अगर स्टेट को लगता है एक पर्टिकुलर पर्सन की वजह से security of the state compromise हो सकता है, पब्लिक ऑर्डर डिसरप्ट हो सकता है, तो इस केस में स्टेट जो है वो पर्सन को कस्टडी में ले सकते हैं under the provisions of National Security Act of 1980। ये बेसिकली एक एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है दोस्तों, passed either by the divisional commissioner और the district magistrate. ठीक है, वैसे दोस्तों आप सबको मालूम है कि इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन हमें कुछ फंडामेंटल राइट्स प्रोवाइड किया हुआ है। उसमें एक क्लियरली लिखा है दोस्तों, हमें कब पुलिस अरेस्ट कर सकता है। बेसिकली अगर एक इंडिविजुअल इंडियन लॉ को वायलेट नहीं करता है तो उन्हें कभी भी पुलिस अरेस्ट नहीं कर सकता। मान लीजिए उन्होंने लॉ को वायलेट किया, पुलिस ने उन्हें अरेस्ट किया, तो सबसे पहले उन्हें यह बताना होगा कि उनके अगेंस्ट चार्जेस क्या है। इसके अलावा पुलिस को 24 घंटे के अंदर नियरेस्ट मजिस्ट्रेट के सामने उस पर्टिकुलर पर्सन को पेश भी करना होगा। पर National Security Act जब इन्वोक किया जाता है दोस्तों, ये जो कॉन्स्टिट्यूशनल राइट्स है ना, ये एप्लीकेबल नहीं होगा। देखिए क्या लिखा है, Even if a person is in police custody, the district magistrate can slap NSA against them. Or if a person has been granted bail by the trial court, they can be immediately detained under the NSA. If the person has been acquitted by the court, the same person can be detained under the NSA. So the law takes away an individual's constitutional right to be produced before the magistrate within 24 hours, as is the case when the accused is in police custody. तो देखिए कब कब NSA invoke किया जा सकता है। मैंने आपको बोला NSA invoke करने का जो एडमिनिस्ट्रेटिव ऑर्डर है ये either डिविजनल कमिश्नर और द डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट इश्यू कर सकता है। तो देखिए अगर एक पर्सन पुलिस कस्टडी में ऑलरेडी है तो उन्हें, जैसे मैंने बोला, 24 घंटे के अंदर मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना है। पर देखिए एक पर्सन जब पुलिस कस्टडी में है ना, तब भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उनके अगेंस्ट NSA इन्वोक कर सकता है। तब ये 24 घंटे वाला जो प्रोविजन है ये कैंसिल हो जाएगा। अगर ट्रायल कोर्ट एक पर्टिकुलर पर्सन को बेल ग्रांट किया है, इसके बाद भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट जो है उस पर्सन के खिलाफ में NSA इन्वोक कर सकता है। अगर कोर्ट ने एक पर्टिकुलर पर्सन को एक्विट किया है, उनके अगेंस्ट जितने भी चार्जेस थे उसे कोर्ट ने कैंसिल किया है, तब भी डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट उनके खिलाफ में NSA इन्वोक कर सकता है। अगर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट को ये कन्विंस होता है कि वो पर्टिकुलर पर्सन की वजह से security of the state compromise हो सकता है या फिर पब्लिक ऑर्डर डिसरप्ट हो सकता है। ऊपर से the detained person also does not have the right to move a bail application before a criminal court. मतलब NSA के अंडर अगर एक पर्सन डिटेन होता है या फिर अरेस्ट होता है, उनके पास ये राइट भी नहीं रहेगा एक बेल एप्लीकेशन मूव करने का क्रिमिनल कोर्ट के सामने। Now, what are the grounds for detention under the National Security Act of 1980? दो रीजंस तो मैंने आपको पहले ही बताया, एक तो सिक्योरिटी ऑफ द स्टेट अगर कॉम्प्रोमाइज हो रहा है, दूसरा पब्लिक ऑर्डर अगर डिसरप्ट हो रहा है। इसके अलावा अगर स्टेट को ये लगता है कि एक पर्टिकुलर पर्सन की वजह से इंडिया का दूसरे कंट्रीज के साथ जो रिलेशन है वो खराब हो सकता है, ठीक है, और स्टेट को ये लगता है ये पर्टिकुलर पर्सन की वजह से हमारे कम्युनिटी के लिए जो एसेंशियल सप्लाई एंड सर्विसेज है वो डिसरप्ट हो सकता है, इधर एक इंपॉर्टेंट पॉइंट आपको समझना है दोस्तों, एक पर्सन के खिलाफ में कुछ चार्जेस होने की कोई ज़रूरत नहीं है। अगर स्टेट को ऐसा लगता है, ऐसे इंटेलिजेंस रिपोर्ट स्टेट को मिलता है, तो स्टेट ये एक्शन ले सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं कि वो लॉ को वायलेट किया है या नहीं वायलेट किया है। अगर स्टेट के पास ये इंफॉर्मेशन है या अगर स्टेट ये कन्विंस होता है कि ये पर्सन की वजह से ये सारे इश्यूज हो सकता है, तो उन्हें National Security Act के अंडर अरेस्ट कर सकता है। पर देखिए, an individual can be detained without a charge for a maximum period of 12 months. तो देखिए, इस तरह विदाउट ए चार्ज डिटेन करने का जो पावर है ना, ये मैक्सिमम 12 मंथ्स का है। And the detained person can be held for 10 to 12 days in special circumstances without being told the charges against them. मतलब देखिए, 10 से 12 दिन तक उन्हें ये बताने की भी जरूरत नहीं है कि उन्हें अरेस्ट क्यों किया है। वैसे फंडामेंटल राइट्स में ये क्लियरली लिखा है दोस्तों, अगर आपको पुलिस अरेस्ट करता है तो आपको ये बताना है कि आपके अगेंस्ट में चार्जेस क्या है, ठीक है। Now what is the protection available under the act? The Indian Constitution allows both preventive detention and the right of protection against arrest and detention in certain cases enshrined under Article 22 of the Constitution. However, Article 22 Clause 3 provides that the rights available to an arrested person will not be applicable in case of preventive detention, thus an exception is carved out. तो देखिए दोस्तों, अब तक मैंने आपको जो अरेस्ट के बारे में बताया ना, this is called preventive detention. Preventive detention के बारे में आपने पहले भी सुना होगा। बेसिकली कुछ चीजों को प्रिवेंट करने के लिए एक पर्टिकुलर पर्सन को जब डिटेन करता है ना, इसे प्रिवेंटिव डिटेंशन बोलते हैं। मतलब वो पर्टिकुलर पर्सन कोई ऑफेंस नहीं किया होगा, वो लॉ को वायलेट नहीं किया होगा, पर स्टेट को ये पता है अगर उस पर्सन को डिटेन नहीं करेंगे तो फ्यूचर में वो लॉ को वायलेट कर सकता है। तो सबसे अच्छा यही है ना, उस पर्सन को अरेस्ट कर लेते हैं, डिटेन कर देते हैं ताकि वो कोई गलती ना करे। इसे प्रिवेंटिव डिटेंशन बोलते हैं। वैसे हमारी संविधान में प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में भी लिखा है and right of protection against arrest and detention के बारे में भी लिखा है। मैंने आपको बोला था कि एक फंडामेंटल राइट है, that is article 22 of the constitution. It says the right of protection against arrest and detention. उसी में लिखा है दोस्तों, जैसे कि अगर आप लॉ को वायलेट नहीं कर रहा है तो आपको अरेस्ट नहीं कर सकता, अगर आपको अरेस्ट करता है तो आपको ये बताना पड़ेगा कि आपके अगेंस्ट में चार्जेस क्या है, और आपको अरेस्ट करने के बाद 24 घंटे के अंदर आपको मजिस्ट्रेट के सामने पेश करना होगा, और आप, और आप लीगल हेल्प के लिए भी ऑथराइज्ड है। तो ये सारे फंडामेंटल राइट्स हैं, ठीक है। पर at the same time constitution में प्रिवेंटिव डिटेंशन के बारे में भी लिखा है, ठीक है।
तो ये जो National Security Act है ये कॉन्स्टिट्यूशनली सही है क्योंकि this is also a case of preventive detention. समझ गए? Now one crucial procedural safeguard under the NSA is granted under Article 22 Clause 5, where all the detained persons have the right to make an effective representation before an independent advisory board which consists of 3 members. देखिए दोस्तों, now National Security Act के अंडर अगर एक पर्सन डिटेन होता है, उनके सामने एक प्रोटेक्शन है दोस्तों, बेसिकली एक प्रोसीजरल सेफगार्ड है उनके लिए कि उनका इफेक्टिव रिप्रेजेंटेशन हो सकता है, वो अपने प्रॉब्लम्स को पेश कर सकता है एक इंडिपेंडेंट एडवाइजरी बोर्ड के सामने जिसमें 3 मेंबर्स रहेंगे, ठीक है। और उस बोर्ड को चेयर करता है जज ऑफ ए हाई कोर्ट या फिर रिटायर्ड जज of a high court. Now और एक पॉइंट को आपको समझना है दोस्तों, मैंने आपको पहले ही कहा एनएसए इन्वोक करने का जो अथॉरिटी है वो डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट या डिविजनल कमिश्नर के पास है। इन्हें भी प्रोटेक्शन दिया हुआ है दोस्तों इस एक्ट के अंदर। No prosecution or any legal proceeding can be initiated against the official who carries out the orders. मतलब एक पर्टिकुलर पर्सन के खिलाफ में एनएसए इन्वोक किया बोलकर डीएम के खिलाफ में या फिर डिविजनल कमिश्नर के खिलाफ में कोई लीगल एक्शन या प्रोसिक्यूशन नहीं हो सकता, ये भी एक्ट में लिखा है दोस्तों। Therefore, the writ of habeas corpus is the available remedy under the Constitution against the state's power of taking people into custody under the NSA. Very important point. तो फिर जिनको एनएसए के अंदर पुलिस अरेस्ट करते हैं उन्हें बचाने के लिए या फिर उन्हें देखने के लिए उनके रिलेटिव्स के पास या फिर उनके दोस्तों के पास क्या ऑप्शन है? यही है दोस्तों हेबियस कॉर्पस वाला जो ऑप्शन है। मतलब वो एक हेबियस कॉर्पस पिटीशन कोर्ट में फाइल कर सकता है। तब क्या होगा, कोर्ट जो है हेबियस कॉर्पस रिट इश्यू करेंगे, तब वो पर्सन को कोर्ट के सामने पेश करना होगा। इसलिए इधर वारिस पंजाब दे का लीगल एडवाइजर ईमान सिंह खारा ने हेबियस कॉर्पस पिटीशन फाइल किया था पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट के सामने। Finally, what is the criticism against NSA? अब तक आप समझ गए होंगे दोस्तों एनएसए के खिलाफ में क्या क्रिटिसिज्म हो सकता है। काफी सारे ह्यूमन राइट्स ग्रुप्स ने इस एक्ट के खिलाफ में बोला है क्योंकि ये जो एक्ट है आर्टिकल 22 ऑफ the constitution को क्लियरली वायलेट करता है। देखिए आर्टिकल 22 में क्या लिखा है, right of protection against arbitrary arrest and detention. इसके बारे में मैंने आपको पहले ही कहा, तो आपको पता ही है दोस्तों ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन है ये आर्टिकल 22 ऑफ the constitution को वायलेट करता है। और अगर National Security Act के अंडर कोई अरेस्ट होता है उनके पास एक लीगल प्रैक्टिशनर को कंसल्ट करने का भी राइट नहीं है। तो ये सब की वजह से हमेशा इस एक्ट को रिपील करना है या फिर अमेंड करना है, इस तरह के डिमांड्स रहा है दोस्तों।
ऊपर से ये जो प्रिवेंटिव डिटेंशन का प्रोविजन है ना, ये हमेशा पॉलिटिकल पार्टीज मिसयूज करते हैं। बेसिकली जो पॉलिटिकल पार्टीज रूलिंग पर रहता है वो पॉलिटिकल ओपोनेंट्स को साइलेंट करने के लिए उन्हें National Security Act के अंडर अरेस्ट करवाते हैं। ये तो आपने सुना ही होगा दोस्तों, कई सारे केसेस इस तरह हुआ है। तो क्रिटिक्स का कहना ये भी है ये एक्ट बहुत बार मिसयूज हो चुका है तो इसे रिपील कर देना चाहिए। But at the same time there is an opposing view as well. The act cannot be construed to be a draconian law as it protects the larger interest of the state and is therefore likely to stay. मतलब देखिए, कोई भी एक्ट 100% परफेक्ट नहीं होता। हर एक एक्ट में आपको ऐसे कुछ प्रोविजंस देखने को मिलेगा जो हर एक इंसान को हजम नहीं होगा। एनएसए का ही बात कर लेते हैं दोस्तों। प्राइमा फेसी आपको लगेगा ये जो एक्ट है ये तो हमारे फंडामेंटल राइट्स का वायलेशन है, ड्रैकोनियन लॉ है, पर कुछ सर्कमस्टेंसेस में एनएसए जैसे एक्ट भी होना चाहिए, प्रिवेंटिव डिटेंशन भी होना चाहिए, ताकि कुछ पर्सन्स को स्टेट प्रिवेंट करे क्राइम कमिट करने से। तो अगर एक एक्ट एक स्टेट के बड़े हित की रक्षा करता है तो ये रहने की संभावना है। तो दोस्तों that's it. I hope आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। अब आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइए दोस्तों, एनएसए जैसे एक्ट हमारे देश में होना चाहिए या नहीं होना चाहिए। Thank you for watching. Bye bye, have a nice day.